आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CMW versus AHW, Sainsbury Magician women's versus Auckland Hearts women's, Dream11 women's Super Smash T20 का ये मैच नंबर जो है 16 है। सुबह में जो है 5 बजे से मैच स्टार्ट होगा, 4:30 का जो है आप अलार्म लगा लीजिएगा अपने मोबाइल में अगर आप जो है लेट उठते हैं तो। बहुत ही इंपॉर्टेंट मैच है दोनों ही टीम के लिए, स्पेशली यहाँ पर ऑकलैंड हर्ट्स की जो टीम है ना, इन्होंने अभी तक टूर्नामेंट में एक भी मैच विन नहीं किया है, लेकिन क्या ये मैच जो है ये टीम विन कर पाएगी? फुल स्टैट्स और इन्फॉर्मेशन के साथ में इस वीडियो में आपको सभी प्रेडिक्शन देंगे, तो वीडियो को पूरा देख लेना मेरे भाई, बहुत ही जो है आपको अच्छा लगेगा ये वीडियो और इस वीडियो से आपको बहुत कुछ जो है सीखने के लिए मिलेगा। सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज़ है ना मेरे भाई, वो रहेगा टेलीग्राम का चैनल। यार आप लोग टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन कर लो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक डाल रखी है। यहाँ पर आपको टॉस की information, playing 11, dream11 team सभी चीज़ें मिलती हैं। आप जो है Royal Indian यूट्यूब भी जो है सर्च करके एट the rate लगा लेना, Royal Indian यूट्यूब सर्च करके जो है आप टेलीग्राम पे जुड़ सकते हो। बहुत अच्छा लगेगा आपको यहाँ पर टेलीग्राम पे जुड़ के। जिन मैचेस की मैं वीडियो भी कवर नहीं कर पाता हूँ उनकी भी टीम यहाँ पर मैं डाल देता हूँ और बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले ही मेरे भाई लाइक जरूर से कर दिया करो यार, काफ़ी मोटिवेशन मिलता है, सपोर्ट मिलता है, तो वीडियो को आप लोग जो है लाइक जरूर से करें। मैच के बारे में अब बात करते हैं, Sainsbury Magician versus Auckland Hearts women's, match number 16 है, women's Super Smash T20 का मैच 5 बजे से स्टार्ट हो रहा है। Hagley Ovel जो है Christchurch के Venue पे जो है मैच होने वाला है। यहाँ की पिच रिपोर्ट की अगर बात की जाए, ग्राउंड बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है, शॉर्ट बाउंड्री है, अच्छा बैट जो है देखने के लिए मिलेगा। स्पिनर्स यहाँ पर कमाल करते हुए नजर आती हैं। यहाँ पर जो भी टीम टॉस विन करेगी ना, वो चेस करना जो है प्रेफर करेगी। वैसे अगर आप लास्ट के, आ, लास्ट के 5 मैचेस में देखोगे, एवरेज स्कोर जो है 122 का है, जो कि मेंस के मैचेस यहाँ पर जो है लिया गया है, ठीक है। रन यहाँ पर ज़्यादा बनते हुए मेंस के मैचेस से नहीं, यहाँ पर जो है इंटरनेशनल जो मैचेस खेले गए हैं उस लेवल पे और जो, जो है डोमेस्टिक लेवल पे मैचेस खेले गए हैं उस हिसाब से वुमेंस के डोमेस्टिक लेवल भी इस मैचेस पे जो कि मतलब, जो है लाइव होते हैं वो उतने ज़्यादा इस Venue पे नहीं खेले गए हैं। अगर आप वुमेन्स टी ट्वेंटी देखोगे ना, सिर्फ और सिर्फ 2 ही खेला गया है, दोनों बार बैट फर्स्ट करने वाली टीम ने विन किया है। एक सौ छिहत्तर रन एवरेज स्कोर है, 188 रन यहाँ पर जो है हाईएस्ट स्कोर है और 32 रन लोवेस्ट स्कोर है। एक बार 150 से 170 रन के बीच में बना है, 170 से 190 के बीच में एक बार स्कोर बना है। Venue पर जो लास्ट मैच खेला गया था, 2 दिसंबर को मैच खेला गया था, 2022 में मैच खेला गया था, उसके पहले 2015 में मैच खेला गया था। देख सकते हो एक मैच में रन ज़्यादा बना था, दोनों मैचेस में इनफैक्ट अगर मैं बात करूं तो रन ज़्यादा ही बने थे और सामने वाली टीम जो है ज़्यादा स्कोर नहीं कर पाई थी। हेड टू हेड की रिकॉर्ड की बात करते हैं। हेड टू हेड की रिकॉर्ड में देखोगे टोटल जो है 22 टी ट्वेंटी मैचेस हुए हैं, 12 बार सेंटबरी मजिशियन की टीम ने विन किया है और ये जो है गलत लिख गया है यहाँ पर, ठीक है, तो इसको इग्नोर करना। और यहाँ पर ऑकलैंड हर्ट्स की टीम ने जो है 10 बार मैचेस विन किए हैं। ये लास्ट के अगर आप 5 मैचेस देखोगे ना, सैंडबरी मजिशियन की टीम ने जो है सारे मैचेस जो है 3 मैचेस विन किए हैं और 2 मैचेस जो है ऑकलैंड की टीम ने विन किए हैं। तो लास्ट 5 मैच जो है आप यहाँ पर देख सकते हो रिसेंट में, और सैंडबरी मैजिशियन की टीम जो है काफ़ी अच्छी और स्ट्रॉन्ग जो है दिखाई दे रही है और डेफिनेटली मुझे लगता है कि जो फेवरेट टीम रहने वाली है वो सैंडबरी मजिशियन की ही टीम फेवरेट रहेगी।
इनके बीच में जो लास्ट हेड टू हेड का भी मैच हुआ था 19 दिसंबर को सेंटबरी मजिशियन की टीम ने जो है मैच विन कर लिया था। दोनों ही टीम जब खेली थी तो विकेट्स ज़्यादा गिरे थे, रन जो है ज़्यादा नहीं बने थे, यही जो है लगभग स्कोर था। दोनों ही टीम की अगर मैं रिसेंट फॉर्म की बात करूं, ऑकलैंड हार्ट्स अभी तक अगर आप देखोगे ना बैक टू बैक जो है तीन मैचेस अपने हार के आ रही है। इस टूर्नामेंट में अभी तक तीन मैचेस जो है इन्होंने हारे हैं, दो मैच लॉस किया है, टोटल पांच मैचेस खेले हैं, तो एक भी इनको जो है विन नसीब नहीं हुआ है। लास्ट के तीन जो इनके कंप्लीट मैचेस हैं वो ये टीम हार के आ रही है। सेंटबरी मजिशियन अपने दो मैचेस इसके पहले हारी थी, लेकिन लास्ट वाला मैच विन करके आ रही है और उसके पहले भी इन्होंने इस टूर्नामेंट में एक मैच खेला था जो कि विन किया था। बाकी ये वाले जो है ना, ये इस सीरीज इस सीजन के जो है पहले के मैचेस इसमें जो है लिखे हुए हैं, लास्ट के पांच complete matches Sainsbury magician women's के और ऑकलैंड हार्ट्स वोमेन्स के। तो ये आप जो है अभी सिनेरियो देख लो, सेंटबरी मजिशियन की टीम ने पांच मैचेस खेले हैं अभी तक टूर्नामेंट में, जिसमें दो मैच विन किया है, पॉइंट्स टेबल में फोर्थ पोजीशन पे है। ऑकलैंड हार्ट्स की टीम ने जो है पांच मैचेस खेले हैं और एक भी मैच विन ना करके पॉइंट्स टेबल में जो है छठवें पोजीशन पे है, यानी कि बॉटम पोजीशन पे है। सेंटबरी मजिशियन की हम प्लेइंग इलेवन देखते हैं। देखो जो स्क्वाड आई है ना उस हिसाब से कोई चेंजेस नहीं बताए गए हैं, तो सेम प्लेइंग इलेवन आपको देखने के लिए मिल सकती है। केट एंडरसन के साथ में फ्रांसिस मैकी आपको ओपन करते हुए नजर आएंगी। वन डाउन पे सोफी मोलिनक्स है, फातिमा सना है, नेटेलिया कॉक्स है, लिया थाऊ है, आई शार्प है, एम बैंक है, लॉरा हगीज है, जी सुविलियन है और सारा स्मुसेन है। तो ये सेंटबरी मजिशियन की प्लेइंग इलेवन है। प्लेयर रोल भी हमने लिखा हुआ है एक एक प्लेयर का, तो आप इनके प्लेयर रोल भी देख सकते हो। ऑकलैंड हार्ट्स वोमेन्स की बात की जाए, साची श्री के साथ में जो है अन्ना ब्राउनिंग आपको ओपन करते हुए नजर आएंगी। वन डाउन पे मैडी ग्रीन है, उसके बाद आई गेज है, प्योर कॉटन है, बेला आर्मस्ट्रॉन्ग है, स्काई बॉर्डन है, जे पिनोफील्ड है, मॉली पिनोफील्ड है, फरा जोन्स है और बी इरलिंग है। तो ये ऑकलैंड हार्ट्स वुमेन्स की प्लेइंग इलेवन है। इनकी टीम में टोटली आपको राइट हैंडेड बैटर दिखाई देंगी और सेंटबरी मजिशियन की टीम में एकमात्र आपको सोफी मोलिनक्स लेफ्ट हैंडेड यहाँ पर जो है दिखाई देंगी। प्लेयर की परफॉर्मेंस की अगर बात की जाए तो यहाँ पर अगर आप देखोगे ना केट एंडरसन, मैंने लास्ट मैच में भी इनके बोला था कि ये बॉलिंग आपको नहीं कराती हुई मिलेंगी, क्योंकि इनके पास काफ़ी सारी बॉलर आ गई हैं, सोफी मोलिनक्स आ गई है, फातिमा सना आ गई है, तो बॉलिंग कराते हुए नहीं दिखाई देंगी और बैटर काफ़ी अच्छी हैं, जनरली आपको 25-30 रन करके देंगी, बढ़िया शानदार परफॉर्म करती हैं। फ्रांसिस मैकी ने लास्ट मैच में 51 किया और ये बॉलिंग करती हैं, ध्यान रखिएगा एक दो ओवर इनको मिलने के चांसेस हैं। सोफी मोलिनक्स हमेशा से अच्छा परफॉर्म करती है, लास्ट मैच में 19 रन प्लस एक विकेट। फातिमा सना तीन रन प्लस एक विकेट, आप देख सकते हो इनकी परफॉर्मेंस। लिया थाऊ ने तीन विकेट निकाले, तो बढ़िया परफॉर्म जो है ये प्लेयर्स कर रही हैं। ये लास्ट मैच की जो है इनकी पूरी बॉलिंग डिटेल्स है। सोफी मोलिनक्स को लास्ट मैच में जो है एक विकेट मिला था, चौदह रन में मात्र चार ओवर दिए थे। लिया थाऊ ने तीन ओवर में दस रन देके एक मैडन ओवर भी डाला था और तीन विकेट भी निकाले थे। तो सामने वाली टीम को जो है पूरी तरह से ये टीम जो है मुझे लगता है ऑकलैंड हार्ट्स की टीम को जो है डोमिनेट करने वाली है।
ऑकलैंड हर्ट्स की अगर बात की जाए, साची श्री जनरली आपको 15 से 20 रन करती हुई मिलती हैं। वैसे हेड टू हेड में रिकॉर्ड ठीक ठाक है, उनतीस का एवरेज है, नौ मैचेस में 203 रन है, स्ट्राइक रेट भी जो है ठीक ठाक है। अन्ना ब्राउनिंग बैट बॉल दोनों करती हैं तो अच्छी ऑप्शन रहने वाली हैं। मैडी ग्रीन बढ़िया ऑप्शन है, बॉलिंग भी करा लेती हैं, ध्यान रखिएगा ग्रैंड लीग की टीम में वाइस कैप्टन भी आप कर सकते हो। उसके बाद इनमें कुछ खास ऑप्शन नहीं है, प्योर कॉटन को लेके जा सकते हो ग्रैंड लीग की टीम में। बेला आर्मस्ट्रॉन्ग अगर बॉलिंग करा देना तो ट्रम्प कार्ड की प्लेयर बनेंगी। स्काई बॉर्डन विकेट्स निकाल रही हैं, देख रहे हो, तो एक अच्छी ऑप्शन रहने वाली हैं। जे पिनोफील्ड को भी लास्ट मैच में एक विकेट मिला, मॉली पिनोफील्ड को भी एक विकेट मिला और फरा जोन्स को भी एक विकेट मिला। तो ये जो प्लेयर्स हैं ना जो कि एक एक विकेट लेके जाती हैं, ग्रैंड लीग की यही पिक जो है आपको मिलती हैं और ग्रैंड लीग में यही प्लेयर जो है आपको ग्रैंड लीग विन करवाती हैं। ये लास्ट मैच की ऑकलैंड हर्ट्स की जो है बॉलिंग डिटेल्स है। बी इरलिंग, फारा जोन्स ने जो है पूरे चार चार ओवर डाले, बाकी स्काई बॉर्डर ने तीन ओवर डाले थे और जे पिनोफील्ड ने भी जो है चार ओवर डाला था। किसने कौन सा ओवर डाला था वो भी हमने यहाँ पर लिखा हुआ है, जैसे कि बी इरलिंग, फरा जोन्स ये आपको पावर प्ले में गेंदबाजी करते हुए मिलेंगी, स्काई बॉर्डन और जो है जे पिनोफील्ड ये आपको डेथ में गेंदबाजी करते हुए जो है मिलने वाली हैं। अब अगर बात की जाए टॉप पिक्स की, टॉप पिक्स यानी कि की प्लेयर, इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन कौन सी रहेंगी। फ्रांसिस मेकी लास्ट मैच में इक्यावन रन की इनिंग्स भूलना मत और बॉलिंग भी कर लेती हैं। मैडी ग्रीन बैट बॉल दोनों करती हैं, बढ़िया ऑप्शन है। फातिमा सना भी अब जो है टॉप ऑर्डर में प्रमोट हो रही हैं और बैट कर रही हैं, तो एक अच्छी ऑप्शन है। लिया थाओ भी बैट बॉल दोनों कर लेती हैं। केट एंडरसन बैट बॉल दोनों कर लेती हैं, लेकिन सिर्फ बैट से ही लेके चलना। सोफी मोलिनिक्स बहुत बढ़िया ऑप्शन रहने वाली हैं, साथ ही साथ Skye Bowden wicket taking option है। गैबी सुविलियन भी जो है इस सीजन अच्छा कर रही हैं। सारा असमुसेन को भी आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो, तो आपकी टोटल नौ प्लेयर जो है स्मॉल लीग की टीम के लिए हमने यहाँ पर बता दी है। स्मॉल लीग में अगर आप कैप्टन वाइस कैप्टन जा रहे हैं ना, Frances Mackey, Maddy Green, Fatima Sana, Lea Thau, ये चार को लोग जो है सीवीसी करके लेके आ रहे हैं और मोस्टली लोग आपको आपके जो अपोनेंट मिलेंगे ना वो इन्हीं को सीवीसी करके लेके आएंगे। ग्रैंड लीग में तो भाई Kate Anderson, Sophie Molineux, Sky Bowden और जी सुविलियन को आप ट्राई करना, बढ़िया ऑप्शन रहने वाली है। दो दो टीम में आप क्या करना, कैप्टन कर लेना, वाइस कैप्टन कर लेना, डेफिनेटली आपकी ग्रैंड लीग में टॉप रैंक तो लगभग लगभग पक्की है। क्योंकि इनमें से अगर आप मैं बताऊं ना तो सोफी मोलिनिक्स और केट एंडरसन और स्काई बॉर्डन, ये तीन प्लेयर का लगभग कंफर्म है कि ड्रीम टीम का पार्ट रहेंगी और जी सुविलियन अपने दिन पे गुच्छों में विकेट निकाल के आपको ड्रीम जो है टीम दे सकती है। यहाँ पर हमने सेंटबरी मजिशियन की पूरी full score detail, Auckland Hearts की पूरी फुल स्कोर डिटेल, दोनों ही टीम की जो है स्कोर डिटेल यहाँ पर लिखी हुई है। बारह बारह मेंबर का जो है स्कोर डिटेल है, ज़्यादा बड़ा स्कोर इन लोगों का नहीं रहता है और स्कोर डिटेल जो है आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती है। टेलीग्राम का चैनल इंपॉर्टेंट रहेगा, जरूर से ज्वाइन करिएगा। चलिए अब जो है क्या करते हैं, थ्री मेंबर और फोर मेंबर की टीम रेडी करते हैं जिस टीम के साथ में हमको खेलना है।
विकेट कीपिंग सेक्शन से शुरुआत करेंगे, आई शार्प, आई गेज और जो है लॉरा हगीज। अब देखो यहाँ पर फेवरेट रहती जो है लॉरा हगीज, लेकिन वही है कि बैट ऑर्डर बहुत नीचे है। मैं यहाँ पर आई शार्प को लेके जा रहा हूँ। मैडी ग्रीन को लिया है, कैट एंडरसन को लिया है। यहाँ पर स्काई वार्डन एक बढ़िया ऑप्शन मुझे मिलती है। साची श्री को आप ग्रैंड की टीम में ट्राई कर लेना, अगर 20-30 रन कर दे तो भाई जो है ग्रैंड की टीम में आ सकती है। बेला आर्मस्ट्रॉन्ग भी जो है ठीक ठाक ऑप्शन अपने दिन पे हो सकती हैं, लेकिन फिलहाल ऑप्शंस बहुत सारी हैं तो मैं लेके नहीं जा पाया हूँ। फ्रांसिस मैकी को लिया है, पीनोफील्ड को लिया है, फरा जोन्स को लिया है, सोफी मोलिनक्स को लिया है, अन्ना ब्राउनिंग को अपनी टीम में लिया है। लिया था वो हमारी टीम में डायरेक्टली आएंगे। मैंने सारा असमुसेन को अपनी टीम में लिया है। आप जी सुविलियन को अपनी टीम में लेके जा सकते हो, ये भी जो है ठीक ठाक ऑप्शन है। किसकी जगह पे आपको लेना है तो स्काई बॉर्डन की जगह पे जो है जी सुविलियन को आप लेके जा सकते हो, या फिर अगर आप थोड़ा सा और भी जो है चाहो तो अन्ना ब्राउनिंग की जगह पे जो है फरा जोन्स या फिर जो है जी सुविलियन को रख सकते हो। फिलहाल मैं यहाँ पर जो है अन्ना ब्राउनिंग को ही अपनी टीम में रखूंगा। सीवीसी की बात करें तो नो डाउट यहाँ पर मेरी जो कैप्टन होंगी वो सोफी मोलिनक्स होंगी, वाइस कैप्टन मैंने फ्रांसिस मैकी को जो है दिया हुआ है। ये हमारी टीम यहाँ पर कंप्लीट होती है। सात प्लेयर मैंने सैंडबरी मजिशियन के लिए हैं, ऑकलैंड हर्ट्स वुमेन्स के मैंने चार प्लेयर लिए हैं। टीम काफ़ी अच्छी और बैलेंस टीम लग रही है और इसी टीम के साथ में I hope मैं जो है पार्टिसिपेट करूंगा अगर टीम में कोई चेंजेस नहीं होगा तो। बैकअप की अगर मैं बात करूं तो आपकी जो फर्स्ट प्रायोरिटी होनी चाहिए वो जी सिविलियन की होनी चाहिए, उसके बाद फरा जोन्स को अपनी टीम में रखना, और अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर जो है बेला आर्मस्ट्रॉन्ग और पी पिनोफील्ड को अपनी टीम में रखना। तो ये चार बैकअप की जो प्लेयर्स हैं, जी सुविलियन, फरा जोन्स और उसके बाद जो है बेला आर्मस्ट्रॉन्ग और पिनोफील्ड, इन चारों को आप अपनी टीम में एज अ बैकअप भी रख लेना, क्योंकि अगर मान के चलो आपकी नींद नहीं खुलती है तो फिर ये प्लेयर जो है रिप्लेस हो जाएंगी जो प्लेयर नहीं खेल रही हैं। वैसे मुझे पक्का यकीन है कि ये सारी जितनी भी मैंने आपको प्लेयर्स बताई हैं ना, ये सब की सब खेलने वाली हैं और यही लगभग फाइनल टीम रहेगी। और कुछ भी ऐसा होगा तो मैं ज़रूर से ट्राई करूंगा यार, टेलीग्राम पे मैं आप लोगों को अपडेट नहीं दे पा रहा हूँ वोमेंस के मैचेस का, लेकिन मैं ज़रूर से ट्राई करूँगा जो है आपको Telegram Channel पे वोमेंस के टीम्स का जो है अपडेट देने के लिए। वीडियो को लाइक जरूर से कर दीजिए और चैनल पे अगर आप पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए। ऐसे ही चैनल को देखते रहिए, सपोर्ट करते रहिए। मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में।